Hello, my dear students, कैसे हैं? मैं आपका चंदर मोली मोरिय सीम सर्व स्वागत है आपका आज के इस वीडियो लेक्चर में आज के इस वीडियो लेक्चर में बच्चों हम डिसकस करने वाले हैं 12th class के NCRT का जो 2nd chapter है, प्रोड़क्सनी फ्लावरिंग प्लांट जो favor करते हैं in-meeding को और जो favor करते हैं out-meeding को तो शुरू करते हैं आज का वीडियो लेक्चर सुरू करने के पहले आप हमारे चैनल नीट परमास्तर को like, share, subscribe करना ना भूलें और आपको वीडियो पसंद आया तो जरूर comment करें और अगर आप detailed structure study करना चाहते हैं बोटनी की आपका अबजेक्टिव है नीट 23 में बोटनी में 180 आउट और 180 मार्क सिक्योर करना तो आप जरूर डाउनलोड कीजे गूगल प्ले स्टोर से हमारा एप CMI Concept Classes जहां पर आपको मिलते हैं detailed structured courses, life quizzes, interactive classes और आपकी rank और आपकी सफलता को सुनिश्चित हम करेंगे आपके साथ लग करके तैयरी करके तो बच्चों जरूर डाउनलोड कीजे और हमारे courses को एंडॉल कीजे तो शुरू करते हैं बच्चों आज का वीडियो जिसमें हम बात क देखें इन बीडिय्श का मतलब क्या होता है यह और आउट बीडियंगा मतलब क्या होता है यह हम पिछली lecture मैं चर्चा कर चुके हैं मैंने पिछली lecture मैं आपको समझाय था वीडियो लेक्च सर्ष जरूर देख ली के अगर आपना नहीं देखा है तो मैंने बात किया था, types पॉलिनेशन की तो ओटोगेमी के हैं, सेल पॉलिनेशन के हैं, या इन ब्रीडिंग के हैं, एक ही बात है, एलोगेमी के हैं, आउट ब्रीडिंग के हैं, क्रोस पॉलिनेशन के हैं, एक ही बात है, ठीक है ना, तो यहां हम चर्चा करें हैंगे, कि वो क्या चीजी हैं, वो क्या adaptation है जो favor करती है cell pollination को plants में और वो क्या adaptations है क्या devices है जो favor करते है alogamia को या cross pollination को देखे तो एक एक करके हम लेंगे मैं पहले तो बदा दूँ आपको कि NCIT में जो second chapter है production flooring plant वहाँ पर आपको heading मिलेगा outbidding devices ऐसे करके heading मिलेगा वो यहाँ मैंने display कर दिया है मैं इसको बाद में लूँगा पहले मैं आपको समझा देता हूँ फिर आप समझ पहेंगे कि NCIT में कितना छुपे heading से चीज़ों को लिखा रहता है NCIT बहुत ही रहस्य में किता रहे बच्चों मैं बता दूँ आपको वहाँ जो लिखा रहता है आपको समझते हैं तो इसको समझने के लिए सीधा सीधा मैं बात कर रहा हूं कि autogamy को कौन सपोर्ट करता है autogamy actually supported by the monocliny तो पहले तो monocliny का मतलब के होता है तो monocliny का मतलब होता है presence of bisexual flower monocliny means presence of bisexual flower तेखे ये minimum आवशकता है autogamy के लिए autogamy मतलब जब विदिन बन फ्लावर ही पोलिनेशन हो तो 100% महान कर चलिए कि autogamy होने की पहली नियुंतम आओ शकता है कि flower should be bisexual अगर महाली जी उनी सेक्सुल फ्लावर उनी सेक्सुल फ्लावर का मतलब या तो वो पिस्टिलेट होगा या इस्टिमिनेट होगा तो उसमें तो सवाल ही प्यदा नहीं हो था सेल पोलिनेशन या autogamy होने का और इसलिए monoclyny means presence of bisexual flower तो फिर yellow gaming को कौन support करता है साथ के साथ हम दोनों लेके चल रहे हैं यह outbidding को कौन support करता है तो outbidding को support करता है diecline अब diecline का मतलब क्या तो diecline का मतलब होता है presence of unisexful flower presence of unisexful flower और एक Toy temperature में पहले मैं ने upload किया था उसमें मैं मैंने आपको समझाय था कि डाइक्लाइनी का मतलब क्या मोनो क्लाइनी का मतलब क्या वो भी आप देख सकते हैं टाइकलाई ने दिखाने वाले जो प्लाँ या तो मोनओशियस होते हैं मोनओश्यस के मतलब जब एक ही प्लाइं पर मेल फ्लावर का फिरिम फिर फ्िरॉवर दोनों हो जैसे जैश्टर रहे को हो सकती है क्योंकि एक ही planet पर डाइश का a зовут आजबे सीदिस का एग्जामपल जैसे papaya है देट पाम हैं तो प्लांट पर या तो मैल फिलावर ही होगा यह फि उन्हीं मेल फ्लावर वा प्लांट और फिलाव होते रइस से अलग हैกब तो डाइशिस कि याद रखिए अगर मैं समझाओं आपको तो देखे यह है कि मौनोशियस प्लाट और इस पर यह मेल फ्लावर और इस पर यह है फीमेल फ्लावर इसी को बोलते मौनोशियस को प्लाट हविंग बहुत मेल फ्लावर तो इसमें दोनों हो सकती है पहले बात तो अगर मोनशेस condition है तो मोन Championships को कहीं होतो यह तो Unisexful flowers तो यह तो यह जीहतों गेवल शकती है इस ही प्लांट का फ्लावर से इस ही प्लांट की दूसरे flowers पर जो है Type प्लावर या फिमल फ्लावर या फिमल फ्लावर फिमल फ्लावर फिमल फ्लावर फिमल फ्लावर फिमल फ्लावर फिमल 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 फ्लावर फिमल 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 फि तो यह तो यहां से से आएगा यह फिर किसी दूसरे से ऐगा ठीक है ना आ तो अप देख लिए ढैसेस कंडिशन में घियाएस कंडिशन चिटीनोगेमी भी हो सकती है और जीमोगेमी भी हो सकती है अगला आता है जो डिवाइस है जो फेवर करता है autogamity को वो है homogaming homogaming का ममददब होता है same time same time of maturation maturation of what same time of maturation of male and female reproductive structures male or female reproductive structure का जो maturation है वह एक ही समय पर हो तो उसे कहा जाता है हुआ है हो मो गेमी यानि साथ के साथ development फ्लावर है बाइसेक्सवल उसमें meal reproductive structure भी है female reproductive structure उसमें female reproductive structure और दोनों एकसाथ होजय हो यह इन्hangi steamomun का development और जो कारपल है उसका development Karpal में produção overboard weekend cardboard or Plate- NATO development सथोजय है ..वे उसाथ हो रहा है और एक archaeology और बाइसेक्स्वल है तो ओवेसी बात है सम्हावना बढ़ जाएगी कि इसकी ओटो गेमी की तो सेम टाइम ओफ मेचुरेशन ओफ रिप्रोड़क्टिव स्टॉक्चर्चर्च इट फिल फिर हो मुगे तो फिर डाइकोगेमी सपोर्ट्स द एलोगेमी और आपड़ी तो डा और डाइस को दो तरह qat या तो यहतो यह तो अप्रोटेंडरी या यहोती यह यह प्रोटो गाइनी मेरे नाम से समझ माना जाता है या प्रो यानी पहले आंड्रोषिम का डेवलेप्मेंट अर्ले डेवलप्मेंट ऑफ प्रोटो गैनी अर्लेवलप्मेंट गैनों में तो उसमें फ्लावर तो वाई शेक्सवल लेकिन फिर भी क्या हो रहा है तो फिर भी आउट्बिडिंग और या cross-pollination हो रहा है क्योंकि male reproductive structure पहले development हो गया pollen gen पहले बन गया लेकिन अभी वहाँ जो ovule है उस ovule में अभर उसका development नहीं हो तो अगर pollen gen गिर भी गये तो successfully fertilization नहीं कर पाएंगे तो dyco game evil supports the allogamy और outpudding अच्छा एक चीज़ समझ लीजिए कि monocliny में हमने का कि bisexual flower एक चीज़ क्लियर कर लीजिए कि bisexual flower होने से यह सुनिश्चित नहीं हो जाता कि उसमें हमेंसा autogamy होगी यह याद रखिए हाँ autogamy होने के लिए नूंतम आओ सकता है कि flower should be bisexual लेकि bisexual flower हो गया तो इसका मुदब यह हो गया कि साब autogamy हो ना bisexual flower होने के बावजूद भी यह लोगेमी होता है जैसे अभी हमने गाण प्रोटोगाइनी प्रोटेंडरी तो अबबन सी बात है कि उसी flower में जो है male reproductive structure female reproductive structure है और बस हो यह रहा है कि male reproductive structure पहले develop हो गया तो प्रोटेंडरी तो female reproductive structure बाद में होगा तो फिर कैसे हो सकता है ठीक है तो डाइको गेमी बिल सपोर्ट दर आउटवीडिंग और एलो फिर तीसरा आता है जो ओटो गेमी को सपोर्ट करता है वो है क्लिस्टो गेमी क्लिस्टो गेमी का मतलब होता है closed flower यानि फूल हमेशा बड़ कंडिशन में रहे फ्लावर ओपनिंग ही ना हो तो बेसिवा ते reproductive structures जो है वो उसके अंदर ही रहेंगे exposed नहीं होगे तो सवाल ही पेदा नहीं होता अचा एक और ब्रहमास ले लिए कि क्लिस्टो गेमी फ्लाव और कि मैं एक्जाम्पन दो आपको तो कोमेल एक लीना है वायूला है और ऑंजलीस हे इन में 2 फलावर होते हैं कलिस्टो गेमी इस है सबसे बटी एकजामपलिपल ये खेमिली फेबसे हैं इस तो सबसे नहीं होते हैं इसमें लेउम होते हैं इस तरीके से लिखे रहे होते हैं, जो कोरोला है, उसका जो इस्टिवेशन होता है, वो vangulari एस्टिवेशन है, और उसमें हम लिखे रहे होता है 2 प्लस, 2 प्लस 1 या 1, प्लस, 2, प्लस 2, तो जो सबसे अंदर वाले 2 पीटल होते हैं, उनको कहा जा, वो फ्यूजड होते हैं, उनको कहा जाता है, किलिया करीना, और वो जो है, इन मेल फिमल रिप्रोड़क्टरी स्टक्चर को डख कर रहे, तो फ्रवेसिम फ्लावर बाइसेक्सल होता है, और याद रखे कि कभी भी, कभी भी ब्रहमास्तर है, कलिष्टो गेमस फ करता है, चेस्मो गेमी, और चेस्मो गेमी का मतलब होता है, ओपनिंग ओफ फ्लावर, तो फ्लावर बड़ ओपन हो, रिप्रोड़क्टिव स्टक्चर से एक्सपोजड हो, तो अबसी बात है कि, जो है, क्रोस पॉलिनेशन की संभावना है, बढ़ जाएगी साब, फिर इस इसे प्रिवेंट्स दा पॉट्侯ु, जबस अगर मैं आपको समझा उं, तो हरको गेमी कर बहुत अच्छा एग्जामपल है, ग्लोरीसा, यह जो आप देख रहे है नै, यह जो फ्लावर मैंने यहां लिया है, यह जब्लोरी साग और फ्लावर है, लेली warm़ 새 क्या फ्लावर है गुलोरीसा सुपर्बा local भासा में इसको लडोखनी में कहते है तो इतार ये एंथर है ठाक है और ये वीच में है ना यहाँ यहाँ पर बीच में होता है Bisexal Flower तो बीच मिंक्या होता है तो बीच में Health ऑ た pracy होता है कारपल पर गिरे गाए निए स्टिक्मा पर गिरे गाए निए दिस काइंड ऑफ मॉर्फोलोजिकल बेरियर विच प्रिवेंट्स दर ओटो गेमी इस कोले एज हरको गेमी तो हरको गेमी जो है वो एलो गेमी आउट बीडिंग को सपोर्ट कर रहा होता है फिर इसमें एक आता ह हिट्रोस्टाइली हिट्रोस्टाइली और सेल्फ इंकॉंप्टिबिलिटी इन दोनों की चर्चा मैं अगले वीडियो लेक्चर में करूंगा तो निश्चित रूप से आप कोई चीज समझ में आई होंगी अब मैं आप बताता हूं कि देखो NCRT में किस तरीके से लिखाव इन सब चीजों का अब समझना अगर आपनी ध्यान से वीडियो को देखा है अब इसको पढ़ें NCRT को देखो क्या लिखा हूँ है कि मेजरेटी ओफ फ्लावरिंग प्लांट प्रडूस हर्मे फ्रोडाइट फ्लावर और पोलन ग्रेंस आलाइकली तो कम इन कॉंटेक्ट व प्लावर कैसा होना चीए बैसेक्स्व तो इसी को कह रहा है ये कई सारे मेजरीटी ओ फ्लावरिंग फ्लावर होता है और जिससे उस खुना खुट प्लावर के इंथर उन अब पूलन ग्रेंग एनस अधाय और इससे उता है Flowering plants have developed many devices to discourage the self-pollination and to encourage the cross-pollination. तो इस तरह के adaptations आए हैं plants में, जो discourage करते हैं self-pollination को, encourage करते हैं cross-pollination को. उनी की चर्चा यहां है, जो मैंने भी की है. तो in some species, pollen release and stigma receptivity are not synchronized. यह किसके बात कर रहा है? तो यह बात कर रहा है, Dico Gaming की. कि pollen release, यानि androsium तो earlier mature हो गया, लेकिन stigma receptivity are not synchronized. यानि अभी stigma mature ही नहीं हुआ, तो Dico Gaming है. ठीक है ना, either the pollen is released before the stigma become receptive, pro-tendary, or the stigma become receptive much before the release of pollen grain, तो यह proto-gyne की बात कर रहा है. इन सम अधर species, the enter and stigma are placed at different position, so that pollen cannot come in contact with the stigma of the same flower. यह किसके बात कर रहा है? यह बात कर रहा है, हर को गयमी की. जो मैने अभी glory सा का आपको समझाया. कि the enter and stigma are placed at different positions, so that pollen cannot, यह जो मैने भी समझाया था आपको हर को गयमी की. अधर की position अलग और stamen की position अलग. तो यह किस की बात कर रहा है, हर को गयमी की. जो prevent कर रहा है, self pollination को promote कर रहा है, cross pollination को. तो उसको आप जरूर देखे. उसके अलावा एक और जो बात यह कर रहा है, यहां कर रहा है, self coin completely अगली वीडियो में करूँगा, कि another device to prevent self pollination is to production of unisexual flower. जो मैंने भी कहा, कि support करता है इसको diclining, and diclining का मतलब क्या, presence of unisexual flower. तो यहां पर लिख रहा है यह, कि another device to prevent self pollination is the production of unisexual flower. बोथ male and female flowers are present on the same plant such as castor mage, तो monoecious condition, तो monoecious में मैंने आपको बताया कि auto game तो नहीं होगा, लेकिन यहां, jetino game भी होगा और geno game. तो it prevents monoecious condition, it prevents autogamy, but not the jetino game and geno game. इन several species such as papaya, तो diocese condition, male and female flowers are present on different plants. तो that is, each plant is either male or female, diocese, this condition prevent both autogamy and jetino game. तो जो मैंने भी आपको समझाया है, कि अगर diocese condition होगी, तो न तो autogamy होगा, न जटीनोगे में होगा. वहां के वल क्या होगा, तो वहां geno game. तो आपको इस समझ में आ गया होगा, अब इसमें जो hetero style yourself, incompatibility का पार्ट है, इसको मैं अगले वीडियो लेक्चर में डिसक्स करूँगा. आपको अगर यह समझ में आया है, आपको अच्छा लगा है, तो जुरूर शेर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए बच्चों. और हमारे चैनल, Neat Brahma Master को like, share, subscribe करने के साथ साथ जो है, अपने मित्रों के साथ बताईए. और Google Play Store से डाउनलोड कीजिए हमारा एप CMI Need Concept Classes. बहुत बहुत धन्यवाद.